केवल एक रेडी टू वेयर साड़ी बनाकर आप अलग अलग तीन तरीकों से इस साड़ी को पहना सकते हैं, सादी साड़ी, कोल्हापुरी साड़ी और पेशवाई मस्तानी। Hello friends, welcome to my channel. सबसे पहले हमने लंबाई ली पच्चीस इंच यानी पच्चीस इंच है। अब हम कमर का नाप लेंगे। कमर का नाप है बाईस इंच। कमर से लेकर नीचे तक की लंबाई पच्चीस इंच है यानी पच्चीस इंच है। हम दो इंच बढ़ा के लेंगे तो यहाँ मैं सत्ताईस इंच पर मार्किंग कर रही हूँ यानी सत्ताईस इंच पर। इस तरह मार्किंग करते हुए साड़ी को दो भागों में हमें बांट लेना है। अभी साड़ी को हमने दो भागों में कट कर लिया है और फॉल वाला हिस्सा जो है वो वाला हमने लिया हुआ है। अब यहाँ से हमें नाप लेना है पचास इंच, पचास इंच। पचास इंच का हमें नाप लेकर इस कपड़े को हमें ये पचास इंच यहाँ पे एक हम छोटा सा कट लगा लेंगे। इस तरह से हमें कट लगा लेना है। अब ये पचास इंच का जो हिस्सा है इसे हमें छोटी छोटी सी चिमटियाँ लेकर इस तरह छोटी छोटी सी चिमटियाँ लेकर हमें इसे तीस इंच का कर लेना है। लेकर हमने अट्ठाईस इंच का कर लिया है, अट्ठाईस इंच का। अब ये जो हिस्सा बचा हुआ है इसमें हम प्लीट्स लेंगे, लेकिन इससे पहले हम पल्लू का नाप ले लेंगे। पल्लू में हमें टेप रखनी है और पूरी टेप का नाप लेना है हमें, यानी कि साठ इंच, साठ इंच इतना बड़ा पल्लू रहेगा। यहाँ पे हमें एक छोटा सा कट लगा लेना है। अब ये पल्लू का भाग है और आगे की ओर हमने जो चिमटियाँ ली हुई थी ये, अब ये जो बीच का भाग है इसमें हमें प्लीट्स लेनी है। हम इसकी प्लीट्स लेना शुरू करेंगे। ये वाला कट छोड़ देने के बाद यहाँ से हमें तीन तीन इंच की प्लीट्स लेनी है। ये कट वाला भाग आ गया है। अब हम इसे इस तरह से पकड़ लेंगे और यहाँ सिलाई लगा के इसे फिक्स कर देंगे। ये हमने प्लीट्स ले ली है और इस पर ये सिलाई लगा के इसे फिक्स भी कर दिया है। अब ये चिमटी वाला भाग, यहाँ पर थोड़ा सा कपड़ा छूट गया है, इसे भी हम चिमटियाँ ले लेकर इस तरह से कर लेंगे। इसके बाद मैंने ये तीन इंच चौड़ी पट्टी ली हुई है और लंबाई में ये इसके बराबर ही है, लेकिन यहाँ से दस इंच मैंने एक्स्ट्रा लिया हुआ है और उस ओर से भी मैंने दस इंच एक्स्ट्रा लिया हुआ है। अब इस तरह हमें इसे रखना है, यहाँ से सिलाई लगानी है हमें।
यहाँ भी चिमटियाँ आ जाएंगी थोड़ी सी ये प्लेन भाग में, और इसे हम सिलाई लगा लेंगे यहाँ तक जहाँ तक हमने प्लीट्स ली हुई हैं। और ये वाला हिस्सा हम इसी तरह छोड़ देंगे। सिलाई लगाने के बाद इसे हमें सामने की ओर पलटा लेना है। ये वाला हिस्सा सीधा है, इस तरह पलटाना है, एक बार और पलटा लेना है और यहाँ से हमें सिलाई लगा लेनी है। इसी तरह इसकी भी हमें यूँ फोल्ड करके सिलाई लगाकर पट्टी तैयार कर लेनी है और इस ओर भी हमें पट्टी तैयार कर लेनी है इसी तरह। पट्टी लगाने के बाद पल्लू में आखिरी तक एक और एक बार और फोल्ड करके सिलाई लगा लेनी है। इस सिंपल साड़ी को यानी शाहवार साड़ी को पहनाते समय अंदर की ओर का पट्टा हमें बिल्कुल पीछे की ओर जाने देना है और पीछे की ओर ले जाकर बेल्ट को बांध लेना है। इसके बाद प्लीट्स वाला भाग सामने लेकर इस बेल्ट को भी हमें बांध लेना है। यहाँ मैं स्टैंड में ही इसे बांध रही हूँ। यदि आप चाहें तो एक और बेल्ट लगा सकते हैं अंदर की ओर भी बांधने के लिए और बाहर की ओर भी बांधने के लिए। अब पल्लू हमें ले लेना है। पल्लू लगाने के बाद प्लीट्स को ठीक कर लेना है और ये सादी सिंपल शाहवार साड़ी तैयार है। ये रेडी टू वेयर साड़ी पहनाने में बिल्कुल भी समय नहीं लगता और देखने में भी ये बहुत अच्छी लगती है। इसी साड़ी से हम कोल्हापुरी साड़ी भी तैयार कर सकते हैं। बस यहाँ से चौथी प्लीट्स चौथी प्लीट्स हमने पकड़ी, इसे थोड़ा ऊपर से पकड़ना है और बस कमर में लगा देना है। पिन लगाकर इसे फिक्स कर देना है ताकि ये हिले नहीं। बॉर्डर को अच्छी तरह से रख देना है ताकि बॉर्डर उल्टी ना रहे। बस पेशवाई मस्तानी के लिए भी यहाँ से चौथे नंबर की प्लीट्स को हमें पकड़ना है और इसी तरह से ऊपर पिन लगा के फिक्स कर देना है। और इसके बाद जो सामने की ओर प्लीट आ रही है उस प्लीट को हमें पकड़ना है और इस तरह पीछे की ओर फोल्ड करते जाना है और पिन लगाते जानी है। सभी बॉर्डर का अंतर बराबर आए ये ध्यान रखना है और इसी तरह से हमें नीचे तक कर लेना है। ये साड़ी भी देखने में बहुत ही सुंदर लगती है। तो केवल एक साड़ी बनाकर आप तीन तरह की साड़ी तैयार कर सकते हैं और वो भी मिनटों में। इसे पहनाने में समय भी नहीं लगता।